नमस्कार आपका स्वागत राजनामा दुनिया पे मैं पूनम आपके साथ रितिक रोशन और प्रिती जिंटा सार फिल्म कोई मिल गया आठ अगस दोजात तीन को थियेटर में रिलीज हुई थी इससाल फिल्म की 20 वी अनिवर्सरी के मौके पर फिल्म को 4 अगस से 10 अगस के बीच थीएटर में दुबारा इलीज किया जाएगा इस मौके पर डिरेक्टर और रितिक रोशन के पिता राके शोशन ने फिल्म से जुड़े किस्ते शेयर किये हैं राकेश रोशन ने बताए कि उन्होंने इस फिल्म के साथ अपने बेटे का करियर भी दाव पर लगाया था उन्होंने कहा कि फिल्म की काम्याबी ही रितिक की मेच सुधा सकती थी दरसल 2000 में रिलीज हुए फिल्म कहोना प्यार है के बाद रितिक रोशन ओवरनाइट सेशन बन गए थे इस फिल्म को भी उनके पिता राकेश रोशन ने ही डिरेक्ट किया था इसके बाद उनकी कई फिल्में आई पर ज़्यादा तर फिल्म बॉक्स ओफिस पर अच्छा परफॉमेंस नहीं कर पाई कहोना प्यारे के बाद रितिक रोशन फिल्म फिल्म फिजा मिशन कश्मीर यादे कभी खुशी कभी गम आप मुझे अच्छे लगने लगे ना तुम जानो ना हम मुझे से दोस्ती करोगे मैं प्रेम की दिवानी हूँ जैसी फिल्मों में दिखे थे ये सभी फिल्में दोजा से दोजा तीन के बिश रिलीज हुई थी इस वज़ा से रोशन रितिक के करियर को लेगर टेंचन चल रही थी राकिश रोशन ने कहा मैं भी रितिक के करियर को लेगर काफी परिशान था उनकी पिछली फिल्मों को अच्छा रिस्पॉंस नहीं मिला था यहां तक कि डिरेक्टर सूरज बढ़ जाता कि फिल्म मैं प्रेम की दिवानी हूँ एक बिक बजट फिल्म थी पर यह भी फ्लॉप रही मैं परिशान था मुझे लगा शायद कोई मिल गया देखने भी कोई नहीं आएगा लेकिन जब मैंने रितिक के साथ कोई मिल गया का पहला शॉट शूट किया मेरा कॉन्फिडेंस सो प्रतिशत बढ़ गया मुझे पता था कि यह फिल्म हिट हो की इसी के साथ बने रहे राजनामा दुनिया के साथ धन्यवाद